सर्दियाँ शुरू हो चुकी है तो आज हम आईस्मार्ट रसोई में स्पेशल दूध तैयार करेंगे, जिसे बच्चे से लेकर बड़े तक सभी पी सकते हैं। इस हेल्दी दूध को रेगुलर कई दिनों तक पीने से अनिद्रा, थकान, जोड़ों का दर्द, बदन दर्द, हड्डियों की कमजोरी, अनिद्रा जैसी कई तकलीफों से छुटकारा मिलती है। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे तैयार करें। फ्रेंड्स, मैं ममता आप सभी लोगों को आईस्मार्ट रसोई में स्वागत कर रही हूँ। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। चलिए तैयार करते हैं बहुत ही बेनिफिशियल दूध को। ये पतीला को गैस पर रखी हूँ। ये ले रही हूँ थोड़ी सी देसी गाय घी। ये मैं 20 से 25 मखाने ली हूँ। इसे हम हल्की सी भून लेंगे। ये फूल makhana जो होती है, इसके हजारों फायदे होते हैं, इसीलिए हमारे देश में व्रत के दिनों में इसका खास सेवन किया जाता है। ये पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम से भरपूर होती है और इसमें सोडियम की मात्रा बहुत कम होती है। रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम होने की वजह से जोड़ों के दर्द, घुटनों की दर्द, पैरों की दर्द और जो पिंडलियों में दर्द होती है उसमें ये बहुत फायदा करती है। इसकी एंटी एजिंग प्रॉपर्टी की वजह से जल्दी बुढ़ापा नहीं आती है, इसीलिए makhana खाना चाहिए। ये हमारी डाइजेशन को भी बूस्ट करती है। हमारी जो भूख ना लगने की समस्या होती है, makhana खाने से वो दूर होती है। अब इसमें और थोड़ी सी घी ले रही हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ करीब तीन छोटी चम्मच पॉपी सीड्स यानी कि खसखस। इसे पोस्तो भी कहते हैं। इसे भी हम हल्की गुलाबी होने तक भूनेंगे। आप इन सबको लो फ्लेम पर ही भूनें। जिन्हें नींद ना आती हो इसे पीने से अच्छी नींद आती है। इसके साथ साथ इसके भी कई बेनिफिट्स हैं, जैसे कि ये कफ और अस्थमा में बहुत लाभकारी होती है। ये हमारी पाचन शक्ति को भी बढ़ाने के साथ साथ हेयर और स्किन को हेल्दी बनाती है। ये भून चुकी है। अब इसमें मैं दूध डाल रही हूँ। ये मैं मलाई के साथ फुल फैट दूध ले रही हूँ। वैसे भी अगर आप मलाई के साथ ना लेना चाहें तो बिना मलाई वाला दूध ले लें, पर सर्दियों में आयुर्वेद के अनुसार घी, मलाई, दूध सभी भरपूर खानी चाहिए। इन दिनों में हमारी जठराग्नि तेज रहती है, इसीलिए गरिष्ठ और पौष्टिक भोजन करना चाहिए। और ये रही एक टुकड़ी दालचीनी। दालचीनी तो हम सभी को पता है कि ये इन्फेक्शन से हमें बचाती है और इसे दूर भी रखती है। ये हार्ट डिजीज और स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है और डायबिटीज वालों के लिए तो ये वरदान है। ये थोड़ी सी हल्दी पाउडर, इन्हें हम उबालेंगे और दूध को गाढ़ी करेंगे। हमारे देश में हल्दी वाला दूध पीने की बहुत पुरानी परंपरा है। इसमें करक्यूमिन पाई जाती है जो हमारे शरीर के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। ये हल्दी वाला दूध सभी प्रकार की दर्द में लाभकारी होती है। ये एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ एंटी इन्फ्लामेटरी मतलब सूजन रोधी, यानी कि शरीर में आए सूजन को ये ठीक करती है। ये हल्दी वाला दूध अभी पूरी दुनिया में गोल्डन मिल्क के नाम से फेमस हो रही है, जो हमारी देश की देन है।
खसखस में बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम थायमिन होती है। कैल्शियम में एक ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाई जाती है, जो बहुत कम चीज़ों में मिलती है। ये देखिए, ये अब गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें डाल रही हूँ ये मिश्री। इसमें आप चीनी ना डालें, मिश्री से ही इसे मीठी करें। इस दूध को आप रात को सोते समय पिए और रेगुलरली पिए तो आपको इसके फ़ायदे समझ में आएंगे। ये देखिए, ये अच्छी गाढ़ी हो चुकी है। अब गैस को बंद कर देते हैं। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हो गई है। इसे आप गर्मा गर्म ही चुस्की ले लेकर पिएं और रेगुलरली पिएं, तभी आप इसके फ़ायदे महसूस कर सकेंगे। होप आपको ये बेनिफिशियल दूध बनाने की Recipe पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। Thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में।